आज मैंने बनाया है बहुत ही मज़िदार सा अंड़ा भुर्जी बहुत ही मज़िदा बना हुआ है और इसके साथ मैंने बनाया है सिंपल वाला रोटी इसमें मैं घी लगा दूँगी उपर से तो बचलों भी खा लेंगे और हस्बेंट भी Assalamualaikum कैसे हूआ आप सब उम्मीदै कि आप सब ठीक होंगे और आप सब की दूआं से अलहमदुनिल्ला आप सब भी ठीक है सुबह का नस्ता होगया था सारा काम होगया आज जु्माँ था आप सब को दिल से जुमा मुबारक आप सब की मुरादे अल्लापा को सब पूरा करे अधीबा का न, तब bacter आज सही नहीं है, तो उसको fever है अधीबा को, तो अभी उसको न, मैं दvaja दी हूँ, और अच्छे से, सुबह में ही मैंने दvaja दीआ था, अभी फिर, उसको मैं नहलाई हूँ, अभी जाके, तो अभी फिबर उतरा है, तो अभी फ्रेस हो गई है, तो फ् में जाके खेल रही है बाहर तब मैं सोची चलो मैं ब्लॉग सुबह में थोड़ा सा बनाई थी उसके बाद फिर मैं काम में बिजी हो गई फिर अधीबा भी बीमार हो गई तो फिर मैं नहीं कर पाई इसके वज़े से तो अभी मुझे टाइम मिला है अभी एक डिड़ बज़ खानाओना खाली स्कूल से आ गए थे तो उनको मैंने चिकन फ्राई बना के दिया था और रोटी दिया था क्योंकि उनको बहुत जादा चिकन फ्राई पसंद है तो फिर मैं बोले कि ममा हम चिकन फ्राई और रोटी खाएंगे तो मैंने उनको रोटी दिया अब मैं भी अब मैं थोड़ा सा रिलाक्स करूंगी विडियो भी मैंने अपलोड कर दी क्या क्या काम है नहीं है आरा दीबा के लेकि बहुत जादा टेंसन हो गया है उसको फीबर आरा जारा एक तब और उसको जुखाम भी हो गया है मुझे हुआ था उसके बाद उसको हो गया है क्योंकि पता नहीं लग रहा कि अभी मौसम चल रहा है सरदी और बुखार का जुखाम का और बुखार का तो इसके वज़से हो रहा है बच्चे लोग को अभी उसको हुआ है अब उसके वज़से सब को होगा पहले मुझे हुआ फिर उसको हुआ अब उसके वज़से सब को होगा अ बहुत जादा मैं परिसान हो जाती हूँ, बचे लोगो लेके, खुद बीमार हो तो कोई बात नहीं चल जाता है, लेकिन बचे लोग बीमार होते हैं तो फिर कुछ अच्छा नहीं लगता है, अभी अधीबा बहुत जादा छोटी है, बीमार होती है तो बहुत जादा मुझे सताती है, टाइम ही नहीं मिल पारा बिल्कुल, एक तो बच्चा विमार है, उसके बाद बच्चों का इस्कूल भी है, घर का काम, बाहर का काम, सब मैनेज करना पड़ता है बहुत जादा मैं, उसको लेके ना बहुत जादा दिली नहीं कर रहा, कुछ भी काम ऊंवों करने का और बारिज यहां पे कभी रुक रहा है कभी हो insult रहा है कभी हो रहा है तो कपड़ा भी बाहर डालने पर गिला हो जा रहा है सुखी नहीं पा रहा है कध्या होले कपड़ाली ठीक पूरा गिला गिला होina conflict आज मैं अंदर ही डालने वाली हूँ आज मैं अंदर ही डालूंगी और मेरे ना पैर में बहुत ज्यादा धर्द हो रहा है पता नहीं क्यों से इस पर फरस पर चलने से बहुत ज्यादा पैर में धर्द होता है बहुत मैंने डॉक्टर दिखा है लेकिन ठीक ही नहीं होता है अ वासी जाने के लिए पूरा दिल लग जाएगा उधर फिर बच्चों को कैसे छोड़ के जाओ समझ नहीं आ रहा है अभी मैं जाने वाली हूँ मुम्रा काम है मुझे टेलर के पास तो जाना है आगे आपको खुद बताऊंगी क्या काम है नहीं काम है तो मैं जाने वाली हूँ आदीबा आगे अदीबा अब याप ठीक हो हार फीवर उतरह है हाँ अभी ठीक लग रहा मैंने नह लगा तो आपको वीदना मेरे बच्चा ऐसे ऐसे बटो कहां जा रहा बच्चा काहां जा रही हैं तो बच्चा लगा तो चार्ज कैसे करूंगी मैं आप मुथ में मत लगाओ यह अच्छा नहीं होता है ना बिटा इसको रखो ऐसे मोड़ो ऐसे मोड़ो जाए नहीं के लिए जीद लग जाती हो जो बोलेगी न इसका हर बात मानो बस उतेगा बहुत ज्यादा जीती है यह जो बोलेगी उसको वही करना है जो दोजी करेगा वही करेगी उसको किसी का सुंती नहीं है उससे अगर ले लोंगे तो अभी होना चालू करेगी साथ बच्चे लोग ट्यूशन जाएंगे तो मैं सोची थोड़ा सा अभी जाके पुरा बच्चे लोन गंदा कर दिया विजारी साफ करने जाड़ लगाने साफ सफाई करने कपड़ा भी धुल गया है मैं उसको भी जड़ा डाल दू उसके बाद फिर बैठके इरिटिंग क बैक कैमरा हो गया था भी मैंने फ्रेंट किया अभी मैं जा रही हूं सोच रही हूं क्या बनाओ तो अभी डिसाइड की हूं कि प्राइराइस बना देती क्योंकि कल दाल चावल बनाई थी मैं साधा खाना बनाई थी तो अभी सोच्रियों कि एक फ्राइराइस बना दू बच्छे लोगों को भी पसंद आ जाएगा और आज ना अदीबा का तब इत्रे नहीं है इसके वैसे बिल्कुल भी दिल नहीं कर रह तो फिर ना मैं सोची की फटा-फट सारा रेडि आप क्यों गए उदर हां क्यों गए मैं तली क्या मुझे बारिस की हवा लेनी थी बारिस में हवा आ रहा है भींग गई ना पूरा चलो कपड़ा उतारो आ उतार दू फीबर है ना तुमको इदर रख चलो चेंज करो इसको नहीं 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 बाप महा होगी उतारो इसको अब इसको नहीं नहीं जाओंगी तुमको लेके घूमने ठीक है अभी मैं सोची चावल बना दूँ चावल बनाने के बार सब रेडी कर देंगे जब खाना होगा तो फ्राई कर देंगे फटाफट राइस बना हुआ रहेगा ना चावल तो फिर फटाफट हो जाएगा सब रेडी करके रख देंगे तो और गरम गरम जब खाना होगा तब यहाँ पी मैं बना रही है व्राइरास हो रहा है कि आप यहाँ पिंद गार्लिक यहाँ बढ़ते나ा गार आण चलू कने से छुछ मेंद आप फटा फटा यहाँ फैनली चॉप की थी गार्लिक और फैनली चॉप की मैं एक बड़ी notices का प्याज के अई चाहूं, मैं एक बड़ी किसे फ्राइरेज बना रही हो और यहां पर मैंने तीन अंडा लिया है उसको अच्छे से नमक डालके अच्छे से जो भी सबजी है मैं साइड में कर दूंगे और अंडा हम थोड़ा थोड़ा डालते जाएंगे और जैसे पकेगा उसको हलके हाथ से हम साइड में करते और यहां पर मैंने गाजर और प्याज के साथ ondo ताक्याड़ं उन्डव सारा भात मिक्स कर दिया है up और यहां पर मैं चावल डाल को लहाँ अब और यह देखा कितना कहिला tyre माहारा भना है इसमें मैं डाल दूँगे और इसमें मैंने सोया सॉस चीली सॉस और थोड़ा सा विनीगर डाला है और यहाँ पे मैंने डाला है प्याज का पत्ता इससे फ्राइ राइस का में फ्लेवर आता है तो सारे चीज़ों को मैं अच्छे से mix कर दूँगी बहुत ही मज़ेगा बना है इसमें मैं नमक भी डाली हूँ और इसमें मैंने कुछ भी जादा नहीं डाला है और मार्केट के जैसा हमारा फाइल इस रेड़ी हो चुका है जो कि आप देख सकते हैं और ब्लॉग को मैं यहीं पे एंड करते हूँ ब्लॉग पसंद आये तो लाइक, सब्सक्राइब और ज़्याद ज़्याद शेयर जरूर करें दुआ में हमें याद रखें अलाफेश